हरियाणा में कल जो रैली हो रही थी वहां पर Nitish Kumar इकलौते ऐसे शख्स थे जो किसी राज्य के मुख्यमंत्री थे, वरना वहां पर जितने भी विपक्ष के नेता बैठे हुए थे उसमें से कोई किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री नहीं था। आप समझिएगा इस बात को, Nitish Kumar को इतनी हड़बड़ी है कि भाजपा को देश से भगा दिया जाए कि वो इकलौते मुख्यमंत्री थे जो वहां रैली में बैठे हुए थे, और भाषण तो उन्होंने ऐसा दिया जिसको सुनकर आपको लगेगा कि वाह नीतीश जी, इतनी जल्दबाजी नरेंद्र मोदी को हटाने के लिए क्यों हो रही है। बहरहाल आप बात को समझिए, Nitish Kumar वहां पर पहुंच गए, लेकिन हरियाणा के बगल में पंजाब है और पंजाब के मुख्यमंत्री वहां नहीं पहुंचे। हरियाणा के बगल में दिल्ली है, लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री वहां नहीं पहुंचे। और इसके बाद अगर हम बात करें विपक्ष के जो जितने सीएम हैं वो वहां पर क्यों नहीं पहुंचे, तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि Nitish Kumar प्रयास तो बहुत कर रहे हैं, लेकिन असलियत यह है कि भारत का विपक्ष अब तक इकट्ठा नहीं हो पाया है। ये वो सच है जो Nitish Kumar को मानना पड़ेगा, वरना tejashwiyadav और Nitish Kumar के अलावा वहां पर सारे बुजुर्ग नेता ऐसे थे जिन्होंने ना अच्छे से भाषण दिया और ना ये बोलना जरूरी समझा कि देखिए आप सब लोगों को इकट्ठा होना चाहिए। सारे लोग पता नहीं क्यों आए थे और मुख्यमंत्री के नाम पर सिर्फ मंच पर Nitish Kumar ही मौजूद थे। बहरहाल इस वीडियो पर हम इसी बात पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो मां भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा प्रायोजित है। मां भवानी डेकोर टाइल्स, मार्बल और ग्रेनाइट बेचती है। अगर आपको अपने सपनों का घर बनवाना है तो मां भवानी से टाइल्स, मार्बल और ग्रेनाइट खरीदिए। इनका दुकान वैसे तो मुजफ्फरपुर में है, लेकिन अगर आपका घर दूर है तो ये लोग आपके घर पर पहुंचा देते हैं सामान बहुत कम दामों में। अब लौटते हैं Nitish Kumar के उस रैली पर। Nitish Kumar की रैली में आखिर अखिलेश यादव क्यों नहीं पहुंचे? वो रैली Nitish Kumar की भले नहीं थी, लेकिन एक तरीके से देखा जा रहा था कि Nitish Kumar, tejashwiyadav जाकर वहां पर माहौल बनाएंगे। वहां पर मायावती नहीं पहुंची, वहां पर स्टालिन नहीं पहुंचे, वहां पर ममता बनर्जी नहीं पहुंची। और सबसे जरूरी बात, जिस आदमी को बिहार आने पर इतना माहौल बनाया गया था, के चंद्रशेखर राव, वो भी हरियाणा नहीं पहुंचे और वो भी मुख्यमंत्री ही हैं। आप समझ लीजिए, Nitish Kumar लगातार इस बात पर जोर दे रहे हैं कि हम प्रयासरत हैं कि कैसे भी भारत का विपक्ष इकट्ठा हो। अब भारत का विपक्ष ऐसा है कि वो इकट्ठा होना चाहता ही नहीं है। Nitish Kumar तो पुरजोर प्रयास कर रहे हैं कि सबको एक मंच पर लाकर कैसे भी नरेंद्र मोदी को और भाजपा को भगा दे, लेकिन असली रूप से देखा जाए तो हरियाणा में कल जो रैली हुआ था वो वाकई में किसी भी काम का नहीं था। अगर मुख्यमंत्री की बात करें तो मुख्यमंत्री ऐसा आदमी जो था वो सिर्फ एक था, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश जी वहां पहुंचे थे, लेकिन विपक्ष के कई ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो वहां जा तो सकते थे, लेकिन उन्होंने वहां पर जाना जरूरी नहीं समझा था। इसका मतलब यह है कि जो फ्रंट Nitish Kumar बनाने का प्रयास कर रहे हैं, जिसमें कांग्रेस को लेकर वो लोग चल रहे हैं, क्योंकि कल ही उनकी मुला-, मुलाकात सोनिया गांधी से हुई है, शायद उस फ्रंट में या तो कोई आना नहीं चाहता है या Nitish Kumar को लोग अपना नेता नहीं मान रहे हैं।
बहरहाल हरियाणा में जो हुआ उसको लेकर कई सारी शेखियां बघारी जा रही हैं जदयू के द्वारा। कहा जा रहा है कि Nitish Kumar ने देश में अपनी ऐसी पहचान बनाई है कि उनको कोई मना नहीं कर सकता है, लेकिन असलियत यह है कि Nitish Kumar चाह कर भी भारत के विपक्षी नेताओं को इकट्ठा नहीं कर पा रहे हैं। अगर अब तक की बात करें तो के चंद्रशेखर राव के साथ जो उनकी मीटिंग हुई थी वो सफल नहीं हुई थी। जब वो दिल्ली तीन दिनों के लिए गए थे तो कम से कम बारह नेताओं से मिले थे, कहा जा रहा था कि वो भी मीटिंग सफल नहीं हुई थी। और अब हरियाणा में इस रैली के माध्यम से लोगों को लगा था कि Nitish Kumar अपना एक परचम लहराएंगे, ये साबित करने का प्रयास करेंगे कि उनके पास लोग हैं, उनको लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं। लेकिन मुख्यमंत्री के नाम पर स्वयं वो खुद ही पहुंचे थे, उनके अलावा किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री का ना पहुंचना यह दिखाता है कि Nitish Kumar बिल्कुल भी अभी एक्सेप्ट नहीं किए जा रहे हैं। बहरहाल अब सुशील मोदी या फिर भाजपा कह लीजिए लगातार इस बात पर आरोप लगा रहे हैं कि Nitish Kumar भी इस बार भी फेल हो गए। बाकी आगे क्या होगा जो भविष्य के गर्भ में है। लेकिन Nitish Kumar जिस तरीके से नरेंद्र मोदी और भाजपा को हटाने का प्रयास कर रहे हैं, लगता है कि वो रुकने वाले नहीं हैं। लेकिन अब तक की बात करें तो Nitish Kumar कहीं से भी सफल दिखते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। बाकी कोई अपडेट आएगा तो आपको हम इत्तला करेंगे। आप Janta Junction देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।